नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम इस विषय में बात करेंगे कि अगर किसी ग्रह की नाराज़गी से आपकी मृत्यु होती है तो आपको किस तरीके का जन्म मिलेगा। दोस्तों, कई दफ़ा हमारे कुंडली के ग्रह भी जब नाराज़ हो जाते हैं तो वो हमारी मृत्यु कॉज कर देते हैं, यानी कि प्राणी की मृत्यु हो जाती है, शरीर नष्ट हो जाता है। बहुत इंटरेस्टिंग आज का टॉपिक है, यूनिक है। यूट्यूब पे कोई भी इस टॉपिक को नहीं बताएगा क्योंकि शायद ही किसी को इस चीज़ की नॉलेज हो। तो इस वीडियो को बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये लाइफ चेंजिंग है आपके लिए। मेरे पास कोई ग्लिटर्स नहीं है, अच्छा एक वो नहीं है, दिखावा नहीं है, प्योर नॉलेज है, प्योर आपके लिए कंटेंट है जो ओरिजिनल है, प्योर है और आपको जीवन को आपके बदलने वाला है। तो शोशेबाजी को ध्यान ना देते हुए जो मैं आपको नॉलेज दे रहा हूँ, जो ज्ञान दे रहा हूँ, उस पर आप कंसंट्रेट कीजिए। फैंसी रूम नहीं है मेरे पास, फैंसी चेयर नहीं है, फैंसी कपड़े नहीं है, पर हाँ एक दुर्लभ ज्ञान है जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। तो अगर कोई भी ग्रह, टॉपिक पे आते हैं, कोई भी ग्रह आपको सज़ा देता है तो आपका जन्म भी उस ग्रह के अकॉर्डिंगली निर्धारित हो जाता है। और ग्रह कब सज़ा देते हैं? जब आप उस ग्रह को दूषित कर दो और ग्रह को नाराज़ कर दो। आप ऐसे कार्य करो जिससे आपके ग्रह इतने ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, इतने ज़्यादा नाराज़ हो जाते हैं, क्योंकि हर ग्रह किसी देवता को संबोधित होता है, किसी देवता का प्रतिबिंब होता है। तो उस देवता को इनडायरेक्टली आप नाराज़ कर रहे हो, उस ग्रह को नाराज़ करके। तो जब आप ऐसा करते हो तो कहीं ना कहीं कई दफ़ा ये नाराज़गी इतनी ज़्यादा हो जाती है, यूँ कह लीजिए कि आपके द्वारा किए हुए कर्म इतने बुरे हो जाते हैं कि उसमें ग्रह जब दंड देने पे आते हैं, उनसे जुड़े हुए देवी देवता जब दंड देने पे आते हैं तो इंसान की मृत्यु भी हो जाती है। कहने को कह सकते हैं कि उसकी मृत्यु अपने खुद के किए हुए बुरे कर्मों से हुई है, पर कहीं ना कहीं हम ग्रहों का भी एक इसमें बहुत बड़ा योगदान मान सकते हैं। आज टॉपिक लेंगे शनि ग्रह का, क्योंकि अपने आप में बहुत अहम है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एक की लाइफ को ये कोऑर्डिनेट करते हैं और ये कह लीजिए कि ये न्याय करता है, इंसान को उसके कर्मों की सज़ा देते हैं। तो यही एक ऐसे प्लेनेट हैं, एक ऐसे देव हैं जो सभी देवताओं से ऊपर हैं। यहाँ तक कि एक वक्त था जब ये ईश्वर से भी ऊपर इनका न्याय माना जाता था, और आज भी सृष्टि के सभी देवी देवता भगवान इनके न्याय को ये समझ लीजिए मानते हैं, मान देते हैं, सम्मानित करते हैं और इनके न्याय का सिक्का चलता है। तो इंसान पृथ्वी लोक पे भले ही कितने ही बुरे कर्म कर ले, पर मरने के बाद उसको झेलना पड़ता है और कई दफ़ा जीते जी भी झेलना पड़ता है। हाँ, कई दफ़ा हमारे पिछले जन्मों के कर्मों के कारण इस जन्म में हम उस पीड़ा को नहीं झेल पाते, पर उसमें खुश होने वाली बात नहीं है, क्योंकि जो हम बुरे कर्म कर रहे हैं या कोई भी व्यक्ति कर रहा है तो उसकी जो पीड़ा अगर आपको अगले जन्म में झेलनी पड़ी, तब आप यही सवाल करोगे कि आपने किसी का क्या बिगाड़ा था जो आपके साथ ये हुआ। बात करते हैं शनि देवता की। जो लोग अपने जीवन भर चोरी करते हैं, झूठ बोलते हैं, दूसरों का अहित करते हैं, चुगली करते हैं, चुगली करके लोगों का काम बिगाड़ते हैं, षड्यंत्र रच के लोगों का काम बिगाड़ते हैं, धोखेबाजी करते हैं, पैसे का गमन करते हैं, हर तरीके से दूसरे को नीचा दिखाते हैं, उसको उसके रूप की वजह से बेइज्जत करते हैं, या किसी का भी मजाक उड़ाते हैं, या निचले स्तर के जो जानवर होते हैं उनको मारते हैं, या किसी भी जानवर को दर्दनाक मौत देते हैं, तो ऐसे सभी मनुष्य शनि देवता के प्रकोप को झेलते हैं। इसमें मुख्यतः तौर पे मैक्सिमम लोग जो गलती करते हैं, हम कहते हैं ना कि शनि देवता क्या क्या को अच्छा रखना है तो आप निचले तरफ के लोगों को खुश रखिए जो आपके लिए काम करते हैं, आपके वर्कर्स हैं, मेड्स हैं, servants हैं, आप हमेशा इन्हें खुश रखिए, इससे शनि खुश होंगे। पर शनि की दृष्टि इन लोगों के कर्मों पे भी होती है। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग जो construction फील्ड में काम करते हैं वो सारे शनि के आधिपत्य में आते हैं, और construction इंडस्ट्री में ही आपने देखा होगा सबसे ज़्यादा चोरी होती है। कारपेंटर भी चोरी कर रहा है, फॉल सीलिंग वाला भी चोरी कर रहा है, प्लम्बर भी चोरी कर रहा है, चौकीदार भी चोरी कर रहा है, बिजली वाला भी चोरी कर रहा है। जिसको जहाँ मौका मिलता है वहाँ उस construction साइट से वो चोरी करते हैं, जिसमें तारों की चोरी होना, लाइट्स की चोरी होना, अन्य किसी सामान की चोरी होना, ये कॉमन है। और जितनी ज़्यादा ये लोग चोरी करते हैं उतना ज़्यादा शनि के प्रकोप में आते हैं। उससे होता क्या है कि शनि कभी भी इनको उबरने नहीं देता, इनको वो रईसी हासिल नहीं करने देता जिसके ये ख्वाब देखते हैं। ये जीवन भर कितनी ही चोरी कर लें पर ये वापस वहीं पहुंच जाते हैं जहाँ पे ये थे। कहते हैं ना, गरीबी में जन्म लिया और गरीबी में ही मृत्यु हुई। ये कटु सत्य है जो हर चोरी करने वाला इंसान नहीं समझ पाता, पर वही भूल जाता है कि तुम चोरी कर करके कितना ही भंडार भर लो, वापस से तुम्हारा झोला खाली ही रहेगा, तुम्हारी चादर खाली ही रहेगी। और यही शनि का न्याय होता है कि आप कितना ही इकट्ठा कर लो, कितना ही चोरी कर लो, आपको कभी भी आपकी वो पूर्ति नहीं हो पाएगी।
इसी तरीके से कोई भी इंसान तनख्वाह ले रहा है पर काम चोरी कर रहा है, काम पे जा रहा है वहाँ काम नहीं दे रहा, आउटपुट नहीं दे रहा, पर तनख्वाह पूरी ले रहा है, तो ये भी शनि के आधिपत्य में आते हैं। अब जो लोग काम पे हरामखोरी करते हैं या काम बिगाड़ने में लगते हैं, जिस मालिक का खाते हैं उसी की थाली में छेद करते हैं, पीठ पीछे उसको धोखा देते हैं, उसके खिलाफ षड्यंत्र करते हैं, ऐसे सभी लोग शनि के आधिपत्य में आते हैं। आपने देखा होगा कि बड़े-बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट के यहाँ सौ हज़ारों लोग काम कर रहे होते हैं, फैक्ट्रीज़ में कर रहे होते हैं। आप देखते हो कि खूब, अगर आप factory वाले हो तो आप इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझोगे। मेरे पास इतने क्लाइंट्स आते हैं और सबका एक ही रोना होता है कि उनकी factory में वर्कर्स बहुत चोरी करते हैं, बहुत नुकसान करते हैं, डेलिबरेटली नुकसान करते हैं, जानबूझ के करते हैं और जानबूझ के चोरी करते हैं और जानबूझ के नुकसान इसलिए करते हैं ताकि मालिक को कुछ बचे ना। और मैक्सिमम लोगों ने ये बात मुझे कही और मैं, मेरे से हर इंडस्ट्री के लोग कंसल्टेशन ले चुके हैं, कोई इंडस्ट्री ऐसी नहीं होगी। और मैक्सिमम लोगों की 99% लोगों की यही प्रॉब्लम थी कि वर्कर्स धोखा देते हैं, एन वक्त पे छोड़ के चले जाते हैं, पैसा लेके भाग जाते हैं, चोरी करते हैं, नुकसान करते हैं, डेलिबरेटली परेशान करते हैं, प्रोवोक करते हैं, गुस्सा दिलाते हैं, हर वो कार्य करते हैं जिससे जो मालिक है उसकी मेंटल पीस ख़त्म हो जाए। तो जब आप ऐसा कर रहे हो तो आप ये जितने भी लोग हैं जो ऐसा करते हैं, आपने एक चीज़ देखा होगा कि ये हमेशा वर्कर ही बने रहेंगे, ये कभी भी मालिक का ओहदा हासिल नहीं कर सकते। वो उसी जगह पे रहेंगे जहाँ पे थे, चाहे वो कितनी चोरी कर लें, चाहे वो कितना ही नुकसान कर दें, चाहे वो काम चोरी करें, चाहे वो हरामखोरी करें, चाहे वो कितना ही षड्यंत्र कर लें, चाहे पैसा लेके भाग जाएं, ये वहीं की वहीं रहेंगे। इनकी कभी भी वो तरक्की नहीं हो सकती जो तरक्की एक मालिक की हो जाएगी। और आपने देखा होगा इतना कुछ बर्दाश्त करने के बावजूद भी मालिक की तरक्की होती है, वो ऊंचाई पे उठ जाता है। और ये जो वर्कर हैं उसके, जो इस तरीके की सोच वाले वर्कर हैं, वो वहीं की वहीं रहते हैं। और ये शनि का प्रकोप होता है कि ठीक है तुम चोरी कर लो, ठीक है तुम नुकसान कर दो उसका, पर तुम भी कभी उबर नहीं पाओगे, तुम गरीब ही रहोगे, तुम उसी पोजीशन पे रहोगे, तुम कभी भी अमीरी की जो सीढ़ी है उसको नहीं चढ़ पाओगे। अमीरी किसको नहीं चाहिए? हर एक व्यक्ति को चाहिए। हर इंसान अभिलाषा करता है मेरे पास बड़ा मकान हो, बड़ी गाड़ी हो, ये सुख हो, वो हो। पर ये चीज़ कम्प्लीटली हाथ से कब निकल जाती है? जब आप बुरे कर्म करते हो। ऐसा नहीं कि कोई भी गरीब अमीरी में नहीं आया या गरीबी से उठ के उसने अमीरी में कदम नहीं रखा, बहुत हैं ऐसे, उनकी मिसालों की कमी नहीं है। आज भी आप बड़े-बड़े लोगों की डॉक्यूमेंट्री उठाओ तो आप देखोगे कि वो गरीबी से उठ के आए, ऐसी गरीबी सी कि वो साइकिल भी अफोर्ड नहीं कर सकते, उन्होंने कार बना ली।
होटलों की चेन बना ली, ऐसे ऐसे प्रोडक्ट आविष्कार कर दिए जो पूरी दुनिया बदल गई। तो उन लोगों ने जी जान से मेहनत की और इस तरीके का षड्यंत्र नहीं किया, किसी का अहित नहीं किया और सिर्फ मेहनत की जिसकी वजह से वो कामयाब हुए। तो जब आप मेहनत करते हो तब शनि आपको रिवॉर्ड देते हैं, आपको ये समझ लीजिए गरीबी से उठा के अमीरी का ताज बना देते हैं। पर अगर आप दूसरे का नुकसान कर रहे हो, ये सोच के खुश हो रहे हो कि उसका नुकसान करके बड़ा मज़ा आ रहा है, या इसको ये इफ़ेक्ट करो, इससे इसका ये नुकसान होगा तो ये अच्छा है, वो होगा तो ये अच्छा है, तो जब आप इतने ब्रूटल हो जाते हो, क्रूर हो जाते हो, बुरा करते हो किसी का, तो फिर शनि भी क्या करते हैं, आपको जीवन भर वहीं रखते हैं जहाँ पे आप थे। आपको थोड़ा बहुत फ़ायदा हो जाएगा चोरी से, नुकसान करने से, पैसे के गमन से, पर आप कभी भी वो मुकाम हासिल नहीं कर पाओगे जिसके आप ख्वाब देखते हो, कभी नहीं कर पाओगे। और ऐसे लोगों की औलाद आगे चल के बुरी निकलती है, इनके आगे चल के कोई ना कोई बीमारी हो जाती है, जो भी कमाया पैसा हराम का है वो निकल जाता है। कहते हैं ना, हराम का पैसा कभी भी टिकता नहीं है। और ये बात हर एक पे लागू होती है। कोई भी इंसान फालतू कमाएगा, दूसरे की आह लेके कमाएगा, बद्दुआएं लेके कमाएगा, दूसरे का अहित करके कमाएगा, दूसरे का नुकसान करके कमाएगा, वो इस उस इंसान का भी पैसा अपने आप, वो कमाया हुआ पैसा बरकत नहीं देगा, वो कहीं ना कहीं निकल जाएगा। ये शनि का न्याय होता है। इसके अलावा शनि क्या करते हैं, जब एक्सट्रीम हो जाता है, फॉर एग्जांपल कोई चोर चोरी करके भाग रहा है, उसके पीछे पुलिस है और वो भाग रहा है, भागते भागते उसका एक्सीडेंट हो गया और वो मर गया, तो ये एक बहुत बड़ा शनि का न्याय होता है कि लो तुमने इतनी एक्सट्रीम वो कर दी, क्योंकि उस चोर ने चोरी एक बारी नहीं की होगी, ना जाने कितने लोगों के यहाँ की होगी। और यहाँ खाली मैं उस चोर की बात नहीं कर रहा जिसका खाली पेशा चोरी ही है। आज के वक्त में मैक्सिमम कर्मचारी जो काम करते हैं उनके माइंड में फैक्ट्रीज़ में काम करते हैं, construction साइट्स पे काम करते हैं, कंपनीज़ में काम करते हैं, उनके माइंड में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सामान, कुछ चीज़ें गमन करने की, ले जाने की, गायब करने की, घर ले जाने की एक हैबिट होती है। ये भी एक चोरी है जो लोग ऐसा करते हैं। अगेन सब नहीं करते, पर जो करते हैं वो उन अपने हृदय में जानते हैं, मन में जानते हैं कि उन्होंने क्या-क्या अपनी कंपनी से चुराया है, क्या-क्या अपनी factory के मालिक के यहाँ से चुराया है, क्या-क्या construction साइट से चुराया है। आप यकीन नहीं करोगे, मेरे को ऐसे ऐसे लोगों के हाल पता हैं और देखे हैं कि मतलब डॉक्टर्स तक मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स चुराते हैं। स्टूडेंट्स तक जो सीख रहे हैं डॉक्टरी की पढ़ाई, पढ़े लिखे बच्चे, वो तक सामान चुराते हैं जो लैब में होता है। तो अनपढ़ों का और गरीब का तो कहना ही क्या। यहाँ तक कि आर्किटेक्चर में चाहे आप चले जाओ, इंजीनियरिंग में चले जाओ, जो भी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, भाई कोई चीज़ कॉस्टली है, चलो इसे ही गायब कर दो। तो ये जो एक सोच है चोरी की, जब भी आप चोरी करोगे आप शनि के प्रकोप के अंडर आ जाओगे और इसका दंड आपको ज़रूर मिलेगा। जितना आप चोरी करोगे उससे पता नहीं कितना गुना आपका आगे कई सालों बाद निकल जाना है। और इस जन्म में नहीं निकला तो अगले जन्म में आप तैयार रहिए गरीबी में पैदा होने के लिए, क्योंकि वो कर्ज, वो भार आपने अपने ऊपर चढ़ा लिया, वो जब तक आप नहीं उतारोगे तब तक आपको कभी भी वेल्थ का मुंह देखने को नहीं मिलेगा, कभी भी पैसा आपके पास नहीं आएगा। अब जैसे मैंने बताया कि कोई चोरी करके भाग रहा है और एक्सीडेंट में मर जाता है, तो शनि के कारण, शनि के प्रकोप के कारण चोर को सज़ा मिली, पर उसका जो जन्म होगा वो भी शनि के प्रकोप से जुड़ी हुई उन जीवों की श्रेणी में होगा। अब शनि के आधिपत्य में जो जीव आते हैं, रेंगने वाले जीव आते हैं, सांप, बिच्छू, नेवला, आपका चूहा, छिपकली, गिरगिट, हर तरीके की सांप की प्रजातियां, रेंगने वाले जीव, ये सब शनि के प्रकोप में, शनि के आधिपत्य में आते हैं। और जब कोई भी व्यक्ति शनि के प्रकोप से मरता है, मृत्यु को प्राप्त होता है, तो उसका अगला जन्म ऐसे रेंगने वाले जीवों में ही होता है। और अगर उसे मनुष्य योनि भी मिल गई तो गरीबी में ही उसका जन्म होगा, वो कभी भी अमीरी का मुंह नहीं देख पाएगा। जहाँ शनि होते हैं वहाँ लक्ष्मी नहीं होती, एक्सट्रीम हार्डशिप होती है। शनि की पॉजिटिव साइड ही लक्ष्मी लाती है, नेगेटिव साइड लक्ष्मी नहीं लाती, इतनी गरीबी में पहुंचा देती है कि खाने तक के वांदे पड़ जाते हैं। और जो रेंगने वाले जीव हैं, आप ये मत सोचिए कि इनको भरपेट खाना मिल जाता है, ये भूखे प्यासे डोलते रहते हैं, रेंगते रहते हैं, बड़ी मुश्किल से इन्हें थोड़ा बहुत खाना मिलता है, किसी जीव को ये खाते हैं, तब ये उस जीवन को, उस दिन को पार कर पाते हैं। तो अगर कोई भी व्यक्ति इस जीवन में जी भर के झूठ बोल रहा है, जी भर के चोरी कर रहा है, धोखा दे रहा है, जिस काम के लिए पैसे ले रहा है उस काम को ईमानदारी से नहीं कर रहा है, हर तरीके से गमन कर रहा है, भाग रहा है पैसे लेके, हर तरीके के उल्टे कार्य कर रहा है, आप यकीन मानिए वो शनि के आधे पत्ते में आ गया और शनि उससे रुष्ट हो चुके हैं। ऐसे व्यक्ति का कमाया हुआ हराम का पैसा कहीं ना कहीं से निकल जाएगा, वो कभी भी उसको फ़ायदा नहीं देगा।
और जब ये लोग मरेंगे तो अगले जन्म में ये रेंगने वाले जीवों में इनका जन्म होगा, या सांप बिच्छू नहीं बने तो ये अगर इंसान भी बने तो एक्सट्रीम गरीबी और पॉवर्टी में इनका जन्म होगा। क्योंकि जितना ज़्यादा आप चोरी करोगे, जितना ज़्यादा आप पैसे का गमन करोगे, आप अपने ऊपर उस धन का भार चढ़ा लोगे। जितना ज़्यादा आप पैसा लेके उस नीयत का, उस ईमानदारी से उस लेवल का काम नहीं करोगे, आप अपने ऊपर भार चढ़ा लोगे। और वो भार जब ही उतरेगा जब आप गरीबी में जीवन बिताओगे। तो इसलिए कोई भी मनुष्य आपको धोखा दे के भाग रहा है, आपके साथ गलत कर रहा है, आप निश्चिंत हो जाइए, ये शनि के आधिपत्य में आ चुके हैं, शनि इनके नेगेटिव हो चुके हैं। ऐसे मनुष्यों को सज़ा ज़रूर मिलेगी। इस जन्म में मिल गई तो इनकी खुशकिस्मती है कि इनको इसी जन्म में मिल गई, शायद अगला जन्म सुधर जाए। पर अगर इस जन्म में इनको सज़ा नहीं मिलती तो इनको खुश होने दो, इनसे ज़्यादा बदकिस्मत कोई नहीं, क्योंकि जब ये अगले जन्म में पैदा होंगे तो रेंगने वाले प्राणियों के बीच में ही पैदा होंगे, और अगर वहाँ ना हुए, मनुष्य भी बने तो गरीबी में ही पैदा होंगे, गरीबी में ही दम तोड़ेंगे, फिर पैदा होंगे गरीबी में, फिर गरीबी में दम तोड़ेंगे। ये सिलसिला जब तक चलता रहेगा, जब तक ये उस चोरी का भार ना उतार दें, उस गमन का भार ना उतार दें, उस हरामखोरी का भार ना उतार दें, उस झूठ का भार ना उतार दें, उस षड्यंत्र का भार ना उतार दें, उस धोखे का भार ना उतार दें जो उन्होंने उस जन्म में अपने मालिक के साथ किया था। तो शनि जो होते हैं वो वो देवता है, वो वो ग्रह हैं जो इंसान की कुंडली बदल के रख देते हैं। सब कुछ होते हुए भी सब रुष्ट हो जाता है, सब कुछ होते हुए भी उसका आनंद नहीं मिलता। तो जो भी लोग कर्मचारी हैं उनको तो विशेष तौर पे ध्यान देना चाहिए कि आपको किसी भी तरीके के गलत कर्मों से बचना है, गलत कार्यों से बचना है। अगर आप गलत कृत्यों में रहेंगे, चोरी चकारी में रहेंगे, झूठ बोलने में रहेंगे, काम चोरी में रहेंगे, आप कभी भी जीवन में तरक्की नहीं कर सकते। छोटी मोटी आप चालाकी से पैसा कमा लो, पर जो आपने सपने देखे हैं वो आपके कभी पूरे नहीं होंगे। आप जीवन भर जलते रहोगे अपने मालिक से, ईर्ष्या करते रहोगे, उसका अहित करते रहोगे। आज एक मालिक का किया, फिर दूसरे का किया, फिर तीसरे का किया, फिर चौथे का किया, और धक्के खाते रहोगे गरीबी में, और गरीबी में ही प्राण त्याग दोगे। और जिस भी मालिक का आप अहित करोगे उस मालिक को भगवान अपने आप तरक्की देगा, क्योंकि उसकी ईमानदारी, उसके साथ जो धोखा हुआ, उसके बदले में उसको रिवॉर्ड देने के लिए भगवान उसको और तरक्की देगा। और ये कटु सत्य है जो आपके ऊपर लागू होता है, आपकी गलतियों पर लागू होता है।
तो इसलिए कभी भी ऐसा ना करें। शनि ऐसे ग्रह हैं जो चोरी करने वाले को, झूठ बोलने वाले को, हरामखोरी करने वाले को, आलस करने वाले को, हर तरीके से धोखा देने वाले मनुष्य को कभी नहीं बख्शते। चाहे आप फिर कहीं पे भी पैदा हो जाओ दुनिया में, चाहे आप पशु योनि में भी पैदा हो जाओ, तो भी आपको डिप्राइवेशन रहेगा, परेशानियाँ रहेंगी, आप भूख प्यास से तड़पोगे। तो यही एक प्लेनेट है जिनको आपको हमेशा ये समझ लीजिए पूजा से प्रसन्न नहीं होते, तेल से प्रसन्न नहीं होते, ये सिर्फ कर्मों से प्रसन्न होते हैं। कर्म अच्छे कर लोगे, अपने आप शनि आपको फ़ायदा देंगे। कर्म बुरे करोगे, आप कब बर्बाद हो जाओगे आपको पता भी नहीं चलेगा। तो इसलिए ईश्वर से डरो, उसके न्याय से डरो। इसी तरीके से बाकी ग्रहों की भी सज़ाएँ होती हैं, वो भी सज़ा देते हैं मनुष्य को। उसके बारे में मैं आपको और डिटेल में अलग-अलग वीडियोस में बताऊंगा। आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा स्प्रेड कीजिए। अगर आप घर की शुद्धि चाहते हैं, negativity को भगाना चाहते हैं, तो आप हमारी धुनी मंगाइए, सुपर स्पेशल एक्स्ट्रा घर में जलाइए, आपको लाभ मिलेगा। प्रोटेक्शन लॉकेट भी पहन सकते हैं हमारे यहाँ से मंगा के। ये जीवन भर आपकी रक्षा करेगा, ये कभी ख़राब नहीं होता है, ये कोई गंडा तावीज़ नहीं है। और अगर आपके ऊपर किसी ने काला जादू किया है तो आप हमारे नारियल मंगवा के अपना उतारा करें, नारियल को हवन कुंड में जलाएं, आपके ऊपर से बड़ा सा बड़ा काला जादू ब्लैक मैजिक हट जाएगा। कितनी ही पुरानी नज़र हो हट जाएगी। संपर्क कर सकते हैं व्हाट्सएप द्वारा mobile number 8130331007 पे। डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। मैं हूं आपका दोस्त Pulkit mohan singla।